हेलो मित्रों, आप सबका हमारे चैनल पर फिर से स्वागत है। हम लोग आज बात करेंगे यूजीसी के उन नियमों के बारे में जिनके आधार पर किसी college University को एफिलिएशन मिलता है, मान्यता मिलता है। हम जानते हैं यूजीसी के ट्वेल्व बी और टू एफ के तहत विश्वविद्यालय को, University को मान्यता जो मिलता है उसके लिए जो नियम है वो एक या दो टुकड़े में ज़मीन आवश्यक होता है। तो उस और college का भी उसी तरह से होता है कि आप जितना भी ज़मीन आपके पास मिनिमम रिक्वायरमेंट है वो एक या फिर दो ही टुकड़े में हो सक आप होना चाहिए आपके पास में। तो यहाँ पर अभी वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय आरा के जो मान्यता मिला हुआ है, इनका जो ज़मीन है दो पार्ट में फ़िलहाल है और ये सफिशिएंट है इनको मान्यता मिले रहने के लिए। लेकिन इसमें बीच में जो प्रशासनिक अधिकारी के द्वारा, सरकार के द्वारा जो इसके साथ छेड़छाड़ किया गया है कि इनके ज़मीन को हड़प लिया गया या ज़बरदस्ती समझिए बिना परमिशन के adhigrahan कर लिया गया और उस पर मेडिकल college खोलने के लिए ज़मीन आवंटित कर दिया, University के ज़मीन को मेडिकल के नाम कर दिया। इसी के लिए ये विरोध प्रदर्शन University स्तर पर हर एक college में, हर एक विभाग में प्रदर्शित किया जा रहा है। जैसे कि यहाँ पर हम देख रहे हैं महाविद्यालय शिक्षक संघ के द्वारा एक दिवसीय धरना महर्षि विश्वामित्र महाविद्यालय Buxar के प्रांगण में हुआ। ऐसे ही विभिन्न कॉलेजों में, विभिन्न विभागों में हुआ है। आप देखें, इस भीड़ को आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। ये इतनी भीड़ आपको इसलिए दिख रही है, इसके बीच में ये एकता इसलिए दिख रही है क्योंकि हम University को अपना समझते हैं, हम University के सहारे जीते हैं, हम सब University के पार्ट हैं, हम University को बनाए रखना चाहते हैं, उसके लिए जीते मरते हैं। University को हम अपने माँ समझते हैं, उनके अस्तित्व पर ही हमारा अस्तित्व टिका है। आप विभिन्न college के विभिन्न विद्यार्थियों के साथ में, कहीं शिक्षकेतर कर्मचारियों के साथ में, कहीं शिक्षकों के संगठन के रूप में, हर जगह आप इस University के पक्ष में धरना देते हुए देख रहे होंगे। मैक्सिमम केस में क्या होता है, University के विरोध में धरना प्रदर्शन होता है, लेकिन ये जिला प्रशासन मुर्दाबाद, आरा प्रशासन मुर्दाबाद के नारा के साथ में ये घोषणाएं हो रही है, प्रांगण में गूंज रही थी आज। ये पूर्व प्रायोजित ये आंदोलन हुआ है। ये एक शुरुआत है कि जो डिसीजन लिया गया है वो सोच विचार करके नहीं लिया गया है। ये जो निश्चय किया गया कि आप मेडिकल college खोलेंगे, ये आपके लिए जो डिसीजन है वो स्वागत योग्य है, लेकिन एक संस्था को, University के संस्था को, उनके ज़मीन को हड़प करके University के जो अस्तित्व है इसको खतरे में डाल करके ये निर्णय लेना कदापि उचित नहीं होता है। इसलिए सभी लोग इस फैसले का स्वागत करते हैं कि Arya में मेडिकल college की स्थापना हो, लेकिन उसके लिए कहीं अन्यत्र ज़मीन की खोज हो। बहुत सारे ज़मीन ऐसे पड़े हुए हैं जिस पर आराम से और बहुत ही सुविधाजनक स्तर से आप मेडिकल college खोल सकते हैं। तो फिर Arya के का जो University है, जिनके सहारे कई कर्मचारी, कई परिवार का पालन पोषण होता है और शिक्षा का स्तर जगाने के लिए इस शाहबाद क्षेत्र में एकलौता विश्वविद्यालय है, इनके अस्तित्व को मिटाने का प्रयास क्यों किया जाए? इसके अस्तित्व पर जो खतरा है वो कारण ये है कि इनका जो ज़मीन है उस ज़मीन के लिए जो रिक्वायरमेंट है वो जितना चाहिए उतना ही है। इसमें से पच्चीस एकड़ आप ले लेंगे तो University के अस्तित्व पर खतरा हो जाएगा, इसकी मान्यता ख़त्म हो जाएगी, तो University ही नहीं रहेगा तो फिर यहाँ पर स्कूल college जो महाविद्यालय है वो कैसे चल पाएंगे। तो इसलिए ये प्रशासन से अनुरोध है, बिहार सरकार से अनुरोध है कि वो जो ज़बरदस्ती समझिए उसके लिए adhigrahan कर लिया गया, मेडिकल के नाम पर रजिस्ट्री करा लिया गया है ज़मीन को, उस निश्चय को, उस निर्णय को पुनः वापस लेते हुए उसको University के नाम कर दिया जाए और उसके जो अस्पताल के लिए ज़मीन है उसको कहीं और ले करके उसको जल्द से जल्द स्थापित किया जाए। सो इसी निर्णय के साथ हम सब लोग ये सरकार से आशा करते हैं, कामना करते हैं, उम्मीद करते हैं कि वो इस पर विचार ज़रूर करेंगे। इतने शांतिपूर्ण और एक साथ आने के कारण एक प्रेशर, एक दबाव ज़रूर बनेगा और हम देख रहे हैं अखबारों में भी रोज़ इस पर खबर छप रही है। सो सरकार अभी तक कुछ भी निर्णय नहीं ले पाई है। उम्मीद करते हैं कि जल्दी से जल्दी इस पर कुछ ना कुछ निर्णय ज़रूर हो जाएगा। सो आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।